They destroy everything he loves.
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो movie explained करने वाली हूँ उसका नाम है होस्ट और ये काफ़ी ज़्यादा हॉरर होने वाली है। अगर मेरी मूवी का एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आए तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़िएगा। मूवी की स्टार्टिंग में एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम जैक होता है। वो अपने घर जा रहा होता है तो जैक को उसका नेबर मिलता है जिसका नाम माइकल होता है। माइकल जैक को देख के उसे क्रिसमस पार्टी के लिए इनवाइट करता है और अब हम देखते हैं जैक अपनी वाइफ लूसी के साथ है। जैक की वाइफ के अलावा जैक का इस दुनिया में कोई भी नहीं है और वो दोनों काफी ज्यादा खुश होते हैं। वो लोग क्रिसमस का गिफ्ट एक्सचेंज कर रहे होते हैं। तभी लूसी को विंडो के बाहर बहुत ही ज्यादा हॉरिबल लाइट लाइट दिखती है। लूसी उस लाइट को देखकर बहुत ज्यादा डर जाती है और वो जैक को बताती है, लेकिन जैक उसकी बात को इग्नोर कर देता है और बोलता है तुम्हारा वहम है। लेकिन जब जैक देखता है लूसी बहुत ज्यादा डरी हुई है तो वो घर के बाहर जाता है और देखता है। घर के बाहर वो लाइट देखता है जिसके बारे में लूसी बता रही होती है, लेकिन उसे बाहर कुछ भी नहीं मिलता है। जैसे ही जैक अंदर आता है तो लूसी वहाँ पर नहीं होती है। जैक अपनी वाइफ को ढूंढ रहा होता है, तभी वहाँ पर बड़ी अजीब सी आवाजें आने लगती हैं। जैक परेशान होकर फौरन से अपने रूम के ऊपर जाता है और जैसे ही जैक ऊपर जाता है उसे रूम के बाहर से ही लाइट अंदर आते हुए दिखती है। वो फौरन जब डोर ओपन करके जाता है तो लूसी बेड पर बहुत ज्यादा तड़प रही होती है और उसे देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और लूसी के मुंह से कुछ लाइट भी निकल रही होती है। इसी के साथ जैक के नेबर के घर के सीन देखने को मिलते हैं जहां पर क्रिसमस पार्टी की तैयारी चल रही होती है। माइकल की फैमिली भी माइकल के साथ किचन में होती है। माइकल की फैमिली में उसकी वाइफ, दो बेटे और एक बेटी होती है। उसी दौरान माइकल डोर बंद सुनकर डोर की तरफ जाता है। अब माइकल के घर के दरवाजे पर लूसी और जैक होते हैं, लेकिन वो दोनों बिल्कुल भी खुश नहीं होते हैं और ऐसा नहीं लगता है कि वो लोग इनके घर गेस्ट बनकर आए हैं और दोनों के फेस पर बहुत ही ज्यादा हॉरिबल एक्सप्रेशन होते हैं। लूसी घर के अंदर आकर जीसस की फोटो गिरा देती है। यहाँ पर हम लूसी की आईज में कुछ लाइट्स भी देखते हैं। इससे हमें लगता है कि जैक और लूसी एविल स्पिरिट के कब्जे में आ गए हैं। फिर लूसी किचन में जाती है। माइकल की वाइफ उसे एक नाइफ देती है और लूसी ऑनियन काटने लगती है और उसका बिहेवियर काफी रूडली लगता है और ऑनियन ऐसे काट रही होती है जैसे कि पहली बार काट रही है। ये देखकर माइकल की वाइफ को थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन लूसी को कुछ नहीं बोलती है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं माइकल जैक को अपने घर के बेसमेंट की तरफ ले जा रहा है। माइकल उस टीवी के बारे में जैक को बताता है कि वो उसको उसके डैड ने दिया था और अब माइकल अपने बेटे को देगा। लेकिन इसी के साथ साथ लूसी भी यहाँ पर आ जाती है और वो अजीब सा बिहेव करती है और किसी को नहीं पता चलता वो वहाँ से एक हैमर उठा लेती है। अब क्रिसमस डिनर शुरू होता है और माइकल की फैमिली बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। लेकिन यहीं पर लूसी और जैक बैठे होते हैं और ऐसा लगता है कि किसी ने उनको ज़बरदस्ती बिठा दिया है। ना तो वो डिनर एंजॉय करते हैं और ना ही किसी से बात करते हैं। यहीं पर माइकल की वाइफ जो कि कैंसर पेशेंट होती है, वो सबको बताती है कि मेरी रिपोर्ट्स अच्छी आई हैं और वो अच्छी होती जा रही है। इसी दौरान जैक वहाँ से चला जाता है। तभी लूसी पकड़े हुए हैमर से माइकल की वाइफ के सर पर अटैक कर देती है और उसका हेड क्रैश कर देती है। और ये सीन बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड है। वहाँ पर मौजूद लोग बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और घबरा जाते हैं। यहाँ पर पहली मर्तबा लूसी के फेस का एक्सप्रेशन चेंज होता है और वो स्माइल करती है। इसी के दौरान जैक वहाँ पर स्पॉट गन लेकर आता है। जैक भी लूसी की तरह बहुत ही अजीब बिहेव कर रहा होता है। वहाँ मौजूद ब्लड को अपने फिंगर से टेस्ट कर रहा होता है और अब वो लॉरेंस के पास आता है, जो कि माइकल की बेटी होती है और लॉरेन बहुत ज़्यादा घबरा जाती है। तभी जैक बोलता है कि ये सब हमारे भाइयों की गलती है, जो कि अब हमें भुगतना पड़ रहा है। वहाँ पर जैक लॉरेन के फेस पर ब्लड लगे हुए को भी टेस्ट कर रहा है और माइकल की वाइफ की डेड बॉडी वहाँ से ले जाता है। इसके बाद लूसी वहाँ से गन उठाती है और सबको गन पॉइंट करके खड़ा कर देती है। तभी लूसी माइकल और छोटे बेटे को एक रूम में ले जा करके बंद कर देती है। ये देखकर एरिक, जो कि माइकल का बड़ा बेटा होता है, जिसे देखकर बहुत ज़्यादा शाउट करता है और लूसी ये देखकर उसके सर पर गन से हिट करती है और बहुत ही अजीब तरीके से उसके माउथ का एग्जामिन करती है। फिर उसे भी रूम में लॉक कर देती है। इसके बाद लूसी माइकल के छोटे बेटे के रूम में जाती है। तभी वो लड़का पूछता है कि तुमने मेरी मॉम के साथ ऐसा क्यों किया? तभी लूसी उस लड़की को बताती है कि तुम्हारी मॉम पहले से ही डेड थी, अब इस पर बात करके कोई फ़ायदा नहीं है। लूसी उस बच्चे को स्टोरी सुनाती है, वो बहुत ही ज़्यादा अजीब होती है, जिसमें वो कहती है बहुत साल पहले एक फादर था जिसने अपने घर में कुछ गेस्टों को इनवाइट किया था और वो फादर बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश था। जब फादर पर मुसीबत आई तो उसने अपनी आंख को चूज़ किया और गेस्ट का बहुत बुरा हाल किया और तब से गेस्टों ने बहुत ज़्यादा वेट किया और फाइनली अब वो टाइम आ गया। लूसी उस बच्चे के रूम से ही प्लास उठाती है और अपने मुंह से दो दांत निकाल लेती है और बच्चे के हाथ में रख देती है। और अब उस स्टोरी की बात करें जो कि लूसी ने उस छोटे से बच्चे को सुनाई, तो मूवी में ऐसा कुछ नहीं बताया गया कि वो स्टोरी माइकल के बारे में है या उनके एल्डर्स के बारे में है। नेक्स्ट सीन में हम लॉरेन को अपने बेड पर लेटे हुए देखते हैं, जहाँ पर बहुत ज्यादा वो घबराती है। तभी उसको अपने बॉयफ्रेंड का ख्याल आता है। लॉरेन उसको कॉल करती है और सारी सिचुएशन के बारे में बताती है। पहले तो उसका बॉयफ्रेंड यकीन नहीं करता है, फिर थोड़ी देर बाद बोलता है कि तुम वहाँ से फटाफट निकल जाओ। लेकिन यहीं पर हम देखते हैं जैक लॉरेन के बेड के नीचे छुपा होता है और लॉरेन की सारी बातें सुन रहा होता है। जैक को उसकी बातें सुनकर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और बहुत तेज से साउंड करता है। साउंड को सुनते ही लॉरेन बेहोश हो जाती है। जब लॉरेन को होश आता है तभी अपने बड़े भाई एरिक की आवाज आती है। वो एरिक की आवाज सुनते ही उसके पीछे जाती है। अपने भाई को ढूंढने के लिए अपने घर के ऊपर के हिस्से में जाती है, लेकिन वहाँ पर जाकर देखती है और उसे एक टीवी दिखती है और उसके अंदर से लाइट एमिट कर रही होती है, जैसे कि लूसी और जैक के आईज में एमिट कर रही होती है। अभी लॉरेन बेचारी बात समझ नहीं पाती है, तभी लूसी पीछे से आती है और उस पर अटैक कर देती है। अब लॉरेन फिर से एक बार बेहोश हो जाती है और अब जब लॉरेन को होश आया है तो खुद को वो चेयर पे पाती है और उसका भाई एरिक भी सामने बेहोश पड़ा है और लॉरेन की नजर अचानक से जैक पर पड़ती है, बहुत ज्यादा डर जाती है। जैक के हाथ में एक गन होती है और वो लॉरेन के हाथ में दे देता है और बोलता है कि तुम अपने भाई को शूट कर दो, अगर तुमने अपने भाई को नहीं मारा तो हम इसे बहुत बुरी मौत देंगे। फिर इसी के साथ साथ बहुत ज्यादा डिस्गस्टिंग होता है। डिस्गस्टिंग ये होता है कि लूसी अपना सलाइवा लॉरेन पर गिरा रही होती है और बहुत ज्यादा वियर्ड एक्ट भी कर रही होती है। यहीं पर लॉरेन कुछ सोचते हुए अपने भाई पर गन पॉइंट कर देती है, लेकिन यहीं पर एरिक को होश आ जाता है और वो अपनी बहन से बोलता है कि तुम मुझे शूट क्यों कर रही हो, और बोलता है कि तुम मुझे क्यों मार रही हो, मुझे तुम्हारे हाथ से मरना पसंद नहीं है, मुझे इनके हाथ से मरना मंजूर है, लेकिन तुम मुझे मत मारो। लेकिन यहीं पर लॉरेन अपने भाई पर शूट कर देती है। इसी दौरान एरिक अपने आप को आजाद करवाता है और वो वहाँ से भाग जाता है और वो नीचे चला जाता है। जैसे ही एरिक अपने फादर के रूम में जाता है तो उसे बहुत ज्यादा अजीब सुनने को मिलता है। माइकल एरिक को बताता है कि जैक उसी का बेटा है जिसने उसको अपना नाम नहीं दिया था, शायद इसी के लिए जैक उनसे बदला ले रहा है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जैक और लूसी लॉरेन को बेसमेंट में बहुत बुरी तरीके से घसीट कर ले जा रहे हैं, जहां पर वही टीवी होता है जिसमें से लाइट एमिट हो रही होती है। जैक और लूसी एरिक को अपने कब्जे में पोजेस करने की कोशिश करते हैं और जब एरिक पोजेस हो जाता है तब लूसी उसके फेस पर ब्लड फेंकती है और बहुत बुरी तरीके से उसे साफ कर रही होती है। इसी दौरान जैक को महसूस होता है कि लॉरेन वहाँ से भाग गई है और ऐसा ही हुआ होता है। लॉरेन वहाँ से भागकर कहीं छुप जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं माइकल के रूम की चाबी उसके दरवाजे के नीचे से कोई देता है। तभी माइकल अपने रूम को ओपन करता है और लॉरेन को ढूंढने के लिए निकल जाता है, लेकिन उसे बहुत ही अजीब और गरीब आवाज आती है। वो दोबारा अपने रूम में जाता है और जैसे ही कर्टन्स को हटाता है तो विंडो के बाहर कुछ लोग पोजेस दिखते हैं और शायद उसी एविल स्पिरिट के कब्जे में है, जिनके कब्जे में जैक और लूसी है। तो माइकल रूम से बाहर आता है तो उसके बेटे से सामना होता है। एरिक की आंखों में खून भरी पट्टी बंधी होती है, जिसे देखकर माइकल बहुत ज्यादा डर जाता है। नेक्स्ट सीन में हम लॉरेन को देखते हैं, जहां पर कुछ पोजेस लोग उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, जिनको माइकल ने अपने विंडो के बाहर से देखा था। वहां पर हम दोबारा माइकल और एरिक को बेसमेंट में देखते हैं। माइकल जब एरिक की आंखों से पट्टी निकालता है तो उसकी आंखें बिल्कुल ठीक होती हैं, लेकिन उसकी आंखों से वही लाइट इमिट हो रही होती है जो लूसी की आंखों से इमिट हो रही थी। इससे माइकल को अंदाजा हो जाता है कि एरिक भी पोजेस्ड है, लेकिन उससे पहले वो कुछ करता, एरिक अपने डैड को टीवी के सामने पोजेस करने लगता है। माइकल बहुत तेज चिल्लाता है। लॉरेन अपने डैड की आवाज सुनती है और हिम्मत करती है और वहां से भागकर अपने घर का मेन स्विच तोड़ देती है, जिससे सारी लाइट ऑफ हो जाती है और माइकल पोजेस होने से बच जाता है। तभी माइकल अपने बेटे का गला दबाने लगता है, जिससे कि एविल स्पिरिट बाहर निकल जाती है, लेकिन एरिक माइकल को नहीं छोड़ता है और उसे वहीं पर मार देता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं लॉरेन को फिर से वही पोजेस्ड आदमी और लूसी पकड़ लेते हैं। लूसी को देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाती है, फिर वहां से दोबारा भागकर जंगल में छुप जाती है, लेकिन लूसी फिर से उसे पकड़ लेती है और उसे जमीन पे गिरा के बहुत ज्यादा मारती है। और अचानक से इसमें ट्विस्ट आता है और हम देखते हैं लॉरेन के हाथ में एक रस्सी आ जाती है और वो लूसी के गर्दन में बांध के पेड़ में लटका देती है। और जब लूसी की सांसें रुकने लगती है वो लॉरेन से बोलती है कि मुझे छोड़ दे और लॉरेन उसे जान से मार देती है। दूसरी तरफ हम माइकल को देखते हैं, वो अपने बेटे के रूम में जाता है, लेकिन वहाँ पर जैक भी होता है। जैक माइकल को गन से शूट कर देता है और सिर्फ यही नहीं, माइकल के हाथ से चाकू छीनकर बार-बार अटैक करता है, जिससे कि माइकल की डेथ वहीं पर हो जाती है। इतने में लॉरेन वहां पर आती है और गन से जैक को शूट कर देती है, जिससे कि जैक वहीं पर मर जाता है और वो अपने भाई को लेकर वहां से निकलती है, इस उम्मीद के शायद कि वो दोनों बच चुके हैं। लेकिन बाहर आके उसे चारों तरफ एविल स्पिरिट और वो लाइट्स दिखती हैं, जिसका मतलब होता है कि वो भी अब नहीं बचेंगे। और इसी के साथ साथ उसके भाई की आंखों में भी वही लाइट्स होती हैं और मूवी का एंड इसी क्यूरियोसिटी के साथ हो जाता है।